यह उडान के चमतकार की कहानी है पर यह कल्पना की उडान नहीं है यह आकाश पर विजे की कहानी है युद्ध प्रणालियों की सफलता की कहानी है यह प्राओद्योगी की की नई नई संभावनाओं की कहानी है यह मानवी हस्त कौशल का परिणाम है यह हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेड की उची उडान की कहानी है क्या है जो इस कमपनी को अगरगामी बनाता है देखें वाइमानिकी केक्षेत्र में सर्वोत कृष्टिता हासिल करने के भारत के सपने यही पर साकार होते है जब इरादे उंचे हो तो कदम ठोस होने चाहिए इसलिए एचेल ने स्रेश्ट तक्नीकी अधिरचना की स्थापना में अपनी पूंजी लगाई है एक ओर जहां विशालकाई प्रचालन है वहीं दूसरी ओर सूक्ष्म पर भी ध्यान है यहां पुन्वत्ता की तीक्ष्न द्रिष्टी से एक भी घटक बच नहीं सकता है एक भी प्रक्रिया स्रेश्ट तम पद्धतियों की परिधी से बाहर नहीं है अत्याधुनिक यंत्र किसे का केवल एक पहलू है एचेल में मनिश्य के वे निपुन हाथ हैं जो इन यंत्रों से उत्कृष्ट कारी करवाते हैं अपने तक्नीकी ज्यान और अंतहीन निष्ठा से एचेल के कर्मचारी हमेशा अंतराश्ट्री स्थर का प्रदर्शन देते हैं अपनी गुणवत्ता एवं विश्वस्नीता की शक्ती के साथ आधुनिक प्रबंधन सिध्धानतों को जोड़कर एचेल ने अपने लिए एक विशिष्ट स्थान बना लिया है आज एचेल दुनिया की स्रेष्ट वायमानिकी कमपनियों में से एक है जो अनुसंधान एवं विकास से लेकर विनिर्मान तक हर कार्य में आगे है चाहे विमान हो, हेलिकॉप्टर हो, इंजन हो या वायमानिक प्रणालियां हो अपनी देशी कृत अभिकल्प एवं विनिर्मान शमताओं के साथ एचेल ने दुनिया की कुछ अत्यन्त सुगढ़ और सक्षम वायानों का निर्मान किया है नई पेड़ी का एडवांसिड लाइट हेलिकॉप्टर एक बहु भूमी का बहु उद्देशी हेलिकॉप्टर है बड़ी बड़ी उन्चाईयों पर समद्र पर और रेगिस्तान पर हर मौसम में इसका कार्य निश्पादन अद्बुत है जिसके कारण यहसैनिक एवं असैनिक दोनों प्रकार के प्रचालनों के लिए उप्युक्त है इसलिए इसका नाम है द्रुब यह नब का चमकता तारा है HGT-36 एक इंटरमीडियेट जेट ट्रेनर है जिसका अभिकल्प और विकास HL के द्वारा किया गया है इसकी सीटों का निर्मान इस प्रकार है कि पैलेटों को अपने परिवेश का द्रिश स्पष्ट दिखाई देता है इसमें MFD और हज जैसी आदली क्वाइमानिक प्रणालिया लगी है अपनी निपुन्ता को पूर्णता देने की अभिलाशा रखने वाले पैलेटों के लिए HJT-36 से बहतर प्रशिक्षनवाईयान नहीं होगा विश्व का सबसे हलका लड़ाकू विमान तेजस है इसकी फूर्ती और दक्षिता अतुल निय है तेजस को ADA, Aeronautical Development Agency एवं HAL द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है पुरान के लिए तयार यह वाईयान लक्ष है यह पैलेटलेस टारगेट एरक्राफ्ट PTA है लक्ष का उप्योग लड़ाकू वाईयान के पैलेटों को तारगेट प्राक्टिस के लिए आयुधू एवं मिसाइलों के प्रयोग में फ्रशिक्षन देने के लिए किया जाता है HAL ने सिर्फ सर्वोत कृष्टिता को अपनी मन्जिल बनाई है अत्यादुनिक अंतराष्ट्री अभिकल्प को अपना कर यह विनिर्मान का कार्य कर रहा है HAL के द्वारा विकसित वाईयानों की विविधता ही इसकी उत्पादन दक्षिता का प्रमान है HAL के द्वारा विनिर्मित 130 MKI वाईयान सबसे शक्तिशाली युद्ध विमान है यह थ्रस्ट वेक्टुरिंग इंजिन, काना डिजाइन, आधुनिक एवियौनिक प्रनालियों और भारी आयुद भंडार से लैस है यह वाईयान सुगड है, दक्ष है, इसका नाम हॉक है HL के द्वारा विनिर्मित यह एडवांस जेट ट्रेनर है, जिसमें आधुनिक वाईमानिक प्रनालियां लगी हुई है विविदिता का बेमिसाल उदाहरण है, डॉर्नियर DO-228 HL के द्वारा विकसित एक हल्का परिवहन वाईयान, जो कई प्रकार के कारी करता है समुद्री निगरानी, प्रदूशन नियंत्रन, खोज एवं बच्चाव, ट्रूप परिवहन, स्थानिक हवाई परिवहन और वियाईपी परिवहन अपने लक्षों को हमेशा उन्चा रखते हुए, HL ने वाईयानों के कई आधुनिकी करण कारिक्रम सफलता पूर्वक पूरे किये हैं जगवार में अब बहतर मार्ग निर्देशन और आघात प्रणालिया हैं, सेंसर हैं, मिशन कंप्यूटर हैं और इसकी मारक शमता बढ़ाने वाले उपकरण हैं HL और रक्षा वाईमानिक अंसंधान स्थापना देर के द्वारा संयुक्त रूप से आधुनिकी करण मिख 27 अब अधिक शमता और शक्ती के साथ बूर रहा है अंतरिक्ष में भारत की सफल यात्रा में HL की विशिष्ट भूमिका है PSLV, GSLV, INSAT और IRS उपग्रहों के लिए यह कई घटकों का विनिर्मान करता है अपनी निपुंटा की विविधता, मानव शक्ती की उपलब्धता और तक्निके दक्षिता के चलते HL का अन्यक शेत्रों में भी कदम रखना स्वाभाविक है आउद्योगिक एवं समुद्री गैस टर्बाइनों के विनिर्मान, अनुरक्षन, मरम्मत और ओवर हॉल का कार्य एचेल के द्वारा किया जा रहा है नौसेना अनुप्रयोगों, व्यावसाईक समुद्री पर्योजनाओं और ओध्योगिक विद्यूत उटपादन में भी एचेल की भूमिका है आज एचेल की योगिता की पहचान विश्व भर में है बोईंग, एरबस, जैसी कई वाइश्विक कमपनियां एचेल के साथ साजीदारी के प्रती उच्जुक है निर्यात में लगातार वृद्धी हो रही है भविश्य में आने वाली चुनावतियों का सामना करने के लिए अपने आपको सक्षम बनाते हुए एचेल अपनी प्रक्रियाओं की पुनररचना कर रहा है और अपने प्रबंधकों को स्रेश्ट मार्गदर्शिकों के रूप में ढाल रहा है एचेल भविश्य की ओर उंची उड़ान भरते हुए विश्व की चुनिंदा वांतरिक्ष कंपनियों में अपना स्थान बना रहा है इसका लक्ष स्पष्ट है इरादे बुलंद है और निष्ठा अटल है जो आकाश पर विजे पा लेता है वही धर्ती पर राज करता है